दोस्तों, चाहे आप किसी के घर चले जाएं या आपके घर कोई अतिथि आ जाए, सबसे पहले ऑफर की जाती है चाय। ये अब एक रिवाज सा हो चुका है, लेकिन ज़्यादातर घर चाय के लिए कप का इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ घर ऐसे भी हैं जो मेहमानों को भी प्लास्टिक के गिलास में चाय पिलाते हैं। और अगर आप बाहर कहीं चाय पी रहे हैं तो उसके कहने ही क्या। लेकिन आपको बता दें कि बेशक ये डिस्पोजल गिलास आपकी बर्तन धोने की मेहनत को बचाते हों, परंतु ये किस तरह स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाते हैं आप उसका अंदाज़ा तक नहीं लगा सकते। जी हाँ, एक शोध में ये साबित हो चुका है कि अगर आप प्लास्टिक के कपों या गिलासों में चाय पीते हो तो उससे लीवर और किडनी को सबसे अधिक हानि होती है। साथ ही साथ शरीर को और भी कई खतरनाक रोग घेर लेते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जब गर्म चाय को प्लास्टिक के कपों में डाला जाता है तो प्लास्टिक के हानिकारक केमिकल्स पिघलकर चाय के साथ मिक्स हो जाते हैं और फिर सीधे पेट में पहुंच जाते हैं। वहां से ये सभी हानिकारक केमिकल्स शरीर के बाकी अंगों तक पहुंचते हैं और उनकी कार्यक्षमता को घटाकर आपको अस्वस्थ करते हैं। जानकारी के अनुसार अगर प्लास्टिक के कपों को बनाने में लो क्वालिटी के प्लास्टिक का यूज होता है तो उससे आपको कैंसर तक होने का खतरा बना रहता है। इसलिए सरकार ने प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी लगाई हुई है, लेकिन फिर भी पूरे देश में प्लास्टिक का कारोबार बढ़ता जा रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, एक अन्य शोध के नतीजे के अनुसार एक चूहे को 21 दिनों तक बिस्फिनॉल ए दिया गया। ये वो केमिकल है जो प्लास्टिक के डिस्पोजल कप बनाने में इस्तेमाल होता है। 21 दिन के बाद पाया गया कि चूहे की प्रजनन क्षमता कम हो गई है, साथ ही साथ उसके बेबीज की संख्या भी नॉर्मल चूहे के मुकाबले आधी रह गई है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप लगातार प्लास्टिक के कप में चाय पीते हो तो ये आपकी प्रजनन शक्ति को घटा देता है और आपको नपुंसक बनाता है। इसलिए बेहतर होगा कि आप चाय पीने के लिए स्टील या कांच के बर्तनों का ही इस्तेमाल करें और हो सके तो चाय पीना ही छोड़ दें, तभी आप पूरी तरह से स्वस्थ रह पाओगे और जितना हो सके प्लास्टिक के इस्तेमाल से बचें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी इस महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में पता चल सके। आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि इस चैनल पर हम रोजाना एक ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक और सौंदर्य से जुड़ी वीडियो को आपके लिए लेकर आते हैं। धन्यवाद।